Okay so hello everyone, आज हम लोग करने वाले हैं Burgundy फैमिली का एक ग्लोबल कलर, जिसमें आप लोग को बहुत ही अच्छा सा टिंच मिलेगा रेडिश का और एक बेहतरीन सा लुक दिखाई देगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बिफोर का हेयर दिखाऊंगा कि हेयर कितना ज़्यादा वाइट और ग्रे हेयर है। तो ये देखिए क्लोजअप से कि काफ़ी ग्रे हेयर है, जिसे हम अच्छी तरीके से टचअप करेंगे और एक Burgundy सा बेहतरीन सा लुक देंगे। तो हम कौन सा क्रीम यूज़ करने वाला है? जी हाँ दोस्तों, हम लोग यूज़ करते हैं जो कि हमेशा Burgundy के लिए आप लोग को पता है शेड नंबर। चलिए आगे बताता हूँ मैं, लेकिन उसके पहले आप लोग हेयर्स देख सकते हो क्लोजअप से कि कितने ग्रे हेयर्स हैं और इन्होंने बहुत ही पहले कलर किया हुआ है डाई वगैरह। तो हमारा जो Burgundy शेड है वो डायरेक्टली हम करेंगे तो इस पर नहीं आ पाएगा, जिसके लिए हम लोग इसे करेंगे Bleach wash. तो Bleach wash करने के पहले हम ग्लव्स पहन लेते हैं। और हाँ दोस्तों, चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो चलिए सबसे पहले हम हमारा प्री लाइटनिंग पाउडर जो है हमारा निकाल लेते हैं, जिससे कि हम अच्छी तरीके से Bleach wash कर पाएँ। Bleach wash के ऊपर मैंने एक वीडियो पहले ही बनाई है, जिसमें आप लोग को मैंने बताया है कि अगर डाई किए हुए हेयर या फिर कोई भी कलर किए हुए हेयर हो जिस पे हमें जिस मनपसंद वाला कलर चाहिए वो अगर लाना है तो आप लोग को उसके लिए पहले Bleach wash करके सब डाई वगैरह क्लियर करना होगा। हम यूज़ कर रहे हैं इसमें थर्टी वॉल्यूम, क्योंकि आप लोग को पता है कि थर्टी वॉल्यूम अगर यूज़ नहीं करेंगे तो जो भी डाई और जो भी मेहंदी वगैरह लगा है वो पूरा निकल नहीं पाएगा। तो चलिए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं थर्टी वॉल्यूम से, और उसका मिक्सिंग रेशो होगा वन इस टू टू, यानी कि जितना आप लोग लेोगे प्री लाइटनिंग का पाउडर उतना ही उसका डबल लेना है आप लोग को डेवलपर। तो चलिए हम पूरे हेयर्स पर लगाएंगे, क्योंकि उसके बाद हम इसमें हाईलाइट्स वाले थोड़े से स्ट्रिप निकालेंगे बाद में, लेकिन उसके पहले पहले हम पूरा Bleach wash कर लेते हैं। तो देख सकते हो आप लोग कि मैं हेयर्स पर स्टेप बाय स्टेप लगाते जा रहा हूँ, और आप लोग को रूट छोड़ के लगाना है, क्योंकि रूट वैसे भी हमें थोड़ा डार्क ही रखना है और रूट उनका वैसे भी वर्जिन हेयर है, उस पर उन्होंने कलर नहीं किया हुआ है, तो उस पर हम जो हमारा कलर शेड देंगे वो आसानी से आ पाएगा। तो दोस्तों देखिए फटाफट लगा लेते हैं। आप लोग देख सकते हो कि मैं किस तरह Bleach wash कर रहा हूँ, और देख सकते हो अभी कि मैं ग्लव्स जो पहना हूँ उससे हमें कितना फ़ायदा हो रहा है। हमारे हैंड में वो Bleach नहीं लग पा रहा है और हम बहुत ही आसानी से पूरे हेयर्स में लगा पा रहे हैं, नहीं तो हैंड ग्लव्स ना होने से कितना ज़्यादा हार्म हो सकता है आप लोग को पता ही है। तो चलिए हम हमारे हेयर्स में फटाफट हमारा प्री लाइटनिंग जो कि हमने लगा लिया है, और हमारा देख सकते हो कि जो लेवल है लिफ्टिंग होने लगा है। तो हम जो कि Burgundy करने वाले हैं तो हमें ज़्यादा लेवल लिफ्ट नहीं करना है, हमें चार से पाँच लेवल भी लिफ्ट हो गया अगर अच्छे खासा तो भी काफ़ी है। तो देख सकते हो आप लोग कि लिफ्टिंग हमारी हो चुकी है, और अब हम इसे एक बार चेक करेंगे कि हमें जितना लिफ्टिंग चाहिए था उतनी हो चुकी है। अगर ज़्यादा भी हो गया तो कोई टेंशन नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप लोग को वैसे भी हमें 3.16 वाला Burgundy शेड जो कि हम अप्लाई करने वाले हैं, जो कि वो आसानी से आ पाएगा। तो चलिए Bleach wash हमारा हो चुका है। अब अच्छी तरीके से इसे पूरा वॉश करके जो भी हमने केमिकल लगाया है उसे निकाल लेते हैं और उसको अच्छी तरीके से आप लोग को शैम्पू कर लेना है। तो देखिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ पर्पल शैम्पू, जो कि हमारा येलो टोन को कट करेगा और बहुत ही आसानी से हमारा जो भी हमारा ग्लोबल शेड है वो बहुत ही आसानी से आ पाएगा हेयर्स पर। तो चलिए फटाफट निकाल लेते हैं, शैम्पू कर लेते हैं प्रॉपर तरीके से। तो देख सकते हो मैंने पर्पल शैम्पू लगा के कुछ पाँच मिनट के लिए होल्ड किया है ताकि वो हेयर्स में अच्छी तरीके से लग जाए और जो भी उसका अंडर कोट है येलो वाला वो कट हो जाए।
तो हमारा कट हो चुका है, अब हम करते हैं इसे वॉश। दोस्तों अगर आप लोग को मुझे फॉलो करना है तो मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। और वहाँ पर आप लोग मुझे जो भी आप लोग के मन में डाउट है हेयर से रिलेटेड वहाँ पर क्वेश्चन कर सकते हो। और दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि एक लाख सब्सक्राइबर का जो हमारा सिल्वर के बटन था वो आ चुका है, जिसमें आप लोग का काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा है। तो thank you so much, आप लोग ने हमें सब्सक्राइब किया और आप लोग के वजह से ही हमारा सिल्वर प्ले बटन आ पाया है। तो चलिए हम करते हैं टॉवल ड्राई, और टॉवल ड्राई करने के बाद में हम इसे अच्छी तरीके से थोड़ा सा ड्राई कर लेंगे। ड्राई करेंगे जिससे कि हम जो भी फ्लीजिंग वगैरह निकालने वाले हैं, जो वीविंग निकालने वाले हैं, वो आसानी से निकल पाए। तो देखिए हमने पूरा हंड्रेड परसेंट ड्राई कर लिया है। हंड्रेड परसेंट ड्राई करने से जो हमारा कलर है वो फटाफट डिपॉजिट होता है। बहुत लोग को मैंने देखा है कि चेयर पर ही डिपॉजिट करते हैं, बट वहाँ पर कभी कभी क्या होता है कि कुछ हेयर्स पैची टाइप रह जाते हैं। तो देखिए हमने बेसिक सेक्शंस निकाल लिए हैं, क्राउन में भी एक सेक्शंस निकाले हैं, ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस और बैक साइड में। तो इन सब सेक्शंस में अब हम निकालेंगे हमारा 3.16 यानी कि Burgundy शेड, और इसे हम यूज़ करेंगे 20 वॉल्यूम में, और इसे हम पूरे हेयर्स में नहीं लगाने वाले। जी हाँ दोस्तों, यही काफ़ी ज़्यादा देखने वाली चीज़ें, हमें पूरे हेयर्स में लगा के जिनके ज़्यादा कलर्स नहीं चाहिए, इन्हें एकदम नॉर्मली खाली शाइन दे उतना ही कलर चाहिए Burgundy का, ज़्यादा ओवर भी नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे इसे हाईलाइट्स। जी हाँ दोस्तों, इसे हम हाईलाइट्स की जैसे हम वीविंग करते हुए और फॉइल में अच्छी तरीके से पैक करते हुए लगाएंगे। और बाकी के हेयर्स में कौन सा कलर लगाएंगे वो भी दिखाइए, देखते जाइए, मैं आप लोग को आगे बताता हूँ। तो पहले चलिए वीविंग टाइप में हम जो भी हमारा Burgundy कलर बनाया है 3.16 उसे पूरा पहले लगा लेते हैं वीविंग टाइप करते हुए फॉइल पेपर में अच्छी तरीके से पैक कर लेते हैं। बस हमारे हेयर्स जब शाइन हो और जब हमारे हेयर्स पे लाइट आए तो हमें खाली नॉर्मल सा टिंच चाहिए, एक Burgundy शेड वाला, ज़्यादा दिखना भी नहीं चाहिए। तो उसी हिसाब से हम कर रहे हैं। तो विविंग टाइप करते हुए हम पूरे हेयर्स में देख सकते हो लगाते जा रहे हैं। फॉइल पेपर में हम इसलिए पैक करें क्योंकि बाकी जो हेयर्स है उसे हम दूसरा कलर लगाने वाले, दूसरा यानी कि Burgundy लगाने वाले, बट उसमें क्या मिक्स करने वाले हैं ये आप लोग को समझ में आएगा, जिससे कि हमारा जो ग्रे हेयर्स है वो भी अच्छी तरीके से कवर हो जाए। आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट्स आता है कि सर ग्रे कवरेज हेयर्स पर एक वीडियो बनाइए, तो ये ग्रे कवरेज हेयर्स पर ही एक वीडियो है जो कि ग्रे हेयर को भी कवर करेगा और एक अच्छा सा टिंच वाला Burgundy का शेड भी देगा। तो कैसे देगा क्या है, पूरा अच्छी तरीके से लास्ट तक देखिए, तभी आप लोग को वीडियो समझ में आएगा कि हम इस हेयर्स में आखिर करने क्या वाले हैं। तो देखिए step by step foil paper फटाफट पैक करिए। आप लोग को जब फॉइल पेपर पैक करोगे तो अच्छी तरीके से पैक होना चाहिए, क्योंकि बाकी के जो हेयर्स वाले कल, कलर है, हम जब कलर्स लगाएंगे तो बाकी के हेयर्स वाले कलर हमारे जो हाईलाइट्स वाले विविंग टाइप्स के हमने जो सेक्शन निकाले हैं उस पर नहीं आने चाहिए, या फिर हमारा फॉइल पेपर ढीला भी नहीं होना चाहिए जिसके वजह से निकल जाए और फिर हमें कलर करने में प्रॉब्लम हो। तो अब हम आ गए हैं क्राउन एरिया में, और क्राउन एरिया में आप लोग को उसी तरह निकालना है विविंग करते हुए। तो अब हम ऊपर की तरफ यानी कि क्राउन एरिया में आ गए और वहाँ पर भी फॉइल पैकिंग कर रहे हैं। दोस्तों अगर यहाँ तक आ गए और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लीजिए, और नए चैनल पर विजिट किए हो पहली बार तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। और बहुत सारे कलर से रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो है, हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड, कैराटीन, बोटॉक्स, स्मूथनिंग या फिर जिस टाइप के भी आपको जो भी वीडियो देखने तो मुझे कमेंट्स करें और बहुत सारे वीडियोस हमारे प्लेलिस्ट में यानी कि हमारे चैनल पर भी है, वहाँ पर भी जाकर देख सकते हो। कलर से रिलेटेड भी काफ़ी वीडियो हैं। आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना लास्ट में वीडियो ख़त्म होने के बाद में कि आप लोग को और किस टाइप्स के हेयर कलर्स पर रिलेटेड वीडियोस चाहिए। और हाँ दोस्तों, ज़रूर से ज़रूर हमारा जो Instagram आईडी है वहाँ पर फॉलो भी करना, वहाँ पर भी काफ़ी शॉर्ट्स वीडियोज़ मैं अपलोड करते रहता हूँ, जिससे कि आप लोग को काफ़ी कुछ नॉलेज सीखने मिलेगा। तो अब हमारा हो चुका है पूरा फॉइल पेपर पैकिंग और अब हम इसमें करने वाले हैं जो बाकी के हेयर्स हैं उसमें हम लोग Burgundy शेड लगाएंगे। बट Burgundy शेड में हम लोग क्या मिक्स करने वाले हैं, 3.16 में हम लोग मिक्स करने वाले हैं 5 नंबर का कलर। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि हमारे हेयर्स में काफ़ी ग्रे हेयर्स है जो कि हम बाकी के फॉइल पेपर को उठा के और 5 नंबर का जो हमारा कलर है उसे हम डिपॉजिट करेंगे, यानी कि हमारे जो बाकी के हेयर्स बचे हुए हैं जो प्री लाइटनिंग और जो रूट उस पर लगाएंगे। और इसमें हम लोग 20 वॉल्यूम यूज़ करेंगे। दोस्तों कंफ्यूज मत होना, 3.16 में हम लोग 5 नंबर का कलर मिक्स करेंगे और then उसके बाद में हम उसमें लगाएंगे। तो किस तरह लगाएंगे आप लोग को पता है जी, जैसे हम लोग फॉइल पेपर हटा हटा के, यानी कि फॉइल पेपर निकालना नहीं है, फॉइल पेपर को क्लिपिंग से फंसा फंसा के आप लोग को साइड में करना है और बाकी के हेयर्स हैं उसमें लगाना है। तो ये देखिए दोस्तों, 3.16 में हम लोग ने 5 नंबर का बेस कलर मिक्स करके और पूरा जो हमारा रूट था जहाँ पे ग्रे हेयर्स दिख रहे थे उसे और जो भी हमारे बाकी के हेयर्स थे ब्लॉन्ड जो कि हम लोग ने किया था Bleach wash उसे भी लगा लिए। और अब हमारा फाइनल रिजल्ट वॉश करने के बाद देखिए, ये देखिए हमारा फाइनल रिजल्ट कैसा लग रहा है आप लोग को। वाह, काफ़ी अमेजिंग सा लुक आया है और एक जैसा कि हमें टिंच चाहिए था वो काफ़ी बेहतरीन सा टिंच हमें मिल चुका है। तो दोस्तों आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना और आप लोग के लिए अभी बहुत सारे कलर से रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं और आप लोग को किस टाइप के कलर से रिलेटेड वीडियो चाहिए मुझे कमेंट्स करके भी ज़रूर बताना, ताकि मैं आप लोग के लिए और भी नए नए हेयर कलर से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँ। आप लोग के लिए इसी तरह नए नए वीडियोज़ आते रहेंगे और आप लोग को जो भी डाउट रहे इस कलर से रिलेटेड कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा नहीं, हमें बस खाली टिंच कलर चाहिए था तो हमने Burgundy का खाली टिंच दिया है जो कि हमें लाइट में काफ़ी बेहतरीन सा शाइन देगा और नॉर्मल जगह पर हमें खाली बस एक नॉर्मल सा एक शेड देगा जो कि हमारे क्लाइंट को इसी तरह चाहिए था। तो I think आप लोग को काफ़ी पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.